नमस्कार, एक बहुत मैत्वपुर्ण विशे आपके सामने लेका आए हैं, इस संसार में जब मनुष्य पैदा होता है, तो समस्या साथ में रहती हैं, और समस्या साथ में हैं, तो सभी सास्त्र, ये हमारी डिरेक्टर हैं, निर्देशक हैं सास्त्र, आएरवेद के, जोतिस के, जितने भी पुराण हैं, उपनिशद हैं, सब हमारे डिरेक्टर हैं, ये हमें उप्देश देते हैं, और रामचरीत मानस में लिखा है, सकल पदारत है जग माहीं, कर्म हीन नरपावत नाहीं, समस्या का समाधान आपके ही पास है, लेकिन आपको मालूम नहीं हैं, कि मुझी करना क्या है, तो ठीक इसी प्रकार मनुश्ये नव ग्रहों के द्वारा संचालित है, जीवन उसका ग्रहों से संचालित होता है, ग्रहों के रिमोर्ट से चलता है, भूख, प्यास, बिमारी, उसका आचरन, उसकी व्यापार, उसकी एजुकेशन, उसका दामपत्य जीवन, उसका हर प्रकार का लेन देन, खाना, पीना, व्यभार, व्यभाव, उसके जीवन में क्या-क्या, उपलब दिया होंगी, ये सब ग्रहे बताते हैं, लेकिन जीवन में मनुष्य के अचानक कई समस्या आती हैं, कभी मकान की समस्या, कभी जमीन की, प्रॉपर्टी की, पैसे की, दुस्वनों का कोई अटेक होता है, या पारिवारी क्लेश होता है, बच्चे को लेकर के, उसकी एजुकेशन को लेकर के समस्या आती हैं, तो जब कभी कुछ भी ना सूझे आप समस्या में घिरे हुए हैं तब आप करेंगे क्या, क्या सूझना चाहिए आपको, जब कुछ भी ना सूझे तो ये उपाय है उस समय, किन करतवे विमूड सब्द है क्या करूं क्या ना करूं अब तो तब ये करना चाहिए, आपको decision ले आपके उपर पाप ग्रहों की छाया है, समापत हो जाएगी, आपके सत्रों से अगर आप घिरे हैं, तो सत्रों का विनाश होगा, सामने कोई नहीं आएगा, अगर आप यात्रा के लिए जा रहे हैं, इस मंत्र को पढ़ करके जाएंगे, तो accident कभी नहीं होगा, ये guarantee है, सभ ग्रहों के नौ ग्रहों के नाम इस में हैं ये, ब्रह्मा मुरारिस्त्र प्रंदकारी भानुशसी भूमि सुतो बुधस्च गुरुश्च सुक्र शनिराव केत्व सर्वेग्रहा शांतिकरा भवंतू, अगर आप जुमार हैं, तो लाश्त में बोलें, सर्वेग्रहा पुष पुष्टिकराहा भवंतू, अगर आप संतुष्ट नहीं है, अशांति है, अतरप्त मन है आपका किसी चीज की इच्छा है, तो बोलेंगे, सर्वेग्रहा पुष्टिकराहा भवंतू, और अगर यात्रा के लिए आप कहीं प्रियान कर रहें, यात्रा के लिए, आरंब कर एक्जाम देने जा रहे हैं, या लंबी आतरा पर, तीर सी आतरा पर, विवा के लिए, लड़की देखने के लिए, या लड़का देखने के लिए, या किसी नौकरी की जॉइनिंग के लिए जा रहे हैं, तो ये मंत्र बोलना है, आपको सक्सिस मिलेगा, और किसी तंत्र, मं यंत्र तोने टोटके बाबा ढूंगियों के चकर में बिल्कुल नहीं फसना, सास्त्रों के द्वारा प्रस्क्राइब मंत्र यही है, असली, बाकि डुब्लिकेट के चकर में नहीं फसना, हमारा जो मंत्र है वो ब्रेंडिड मंत्र है, सास्त्रों के हिसाब से, यात्रा में चलते समय ये बोलना है इस मोबाइल में आपने सेव करके रखिए इस मंत्र को हर समय तो दुबारे बोलता हूँ मंत्र वही है लेकिन लाश्ट की लाइन बदली हुई है ब्रम्मा मुरारी इस्त्र ब्रांद कारी भानूश सीभूमि सुतो पुधस्च गुरुष्य शुक्र शनिडाहुकेत्व कुर्वंतु सर्वे ममसूप्रियानम ये सब ग्रह मिल करके सर्वे ममसूप्रियानम मेरी आत्रा को सफल बनाएं तो जब आप निवेदन कर रहे हैं नो के नो ग्रहों के से तो उनके मॉबाइल में जो सूर्य चंदर, मंगल, राहु, शनि, ब्रस्पति जो भी जितने भी ग्रहे हैं सब को एक नोटिफिकेशन मिलेगे कोई भथ आपको पुकार रहा है और वो कर्पा का हर आदमी की एक राशी है, हर आदमी का एक लगन है, उसका एक स्वामी है तो उसके स्वामी के पास आपकी राशी का स्वामी सूर्य है, मंगल है, राहु है, शनि है, ब्रस्पति है वो आपके उपर करपा करेंगे तो रोज एक बार ये मंत्र बोलें एक बार तीन बार जब भी बोलेंगे तो इसका लाव आपको 100% मिलेगा और भी कुछ नहीं मिलेगा तो आपके confidence improve होगा और psychologically आपके दिमार्ट में ये आएगा मैंने नव ग्रह शांती का जो मंत्र बोला है ये मेरे उपर उनकी कृपा और अशिरवाद अवर्षे मिलेगा और भी कुछ नहीं आपको पुन्य तो जरूर मिलेगा इसमें कुई संदे नहीं है तो इसलिए इस मंत्र को याद कर लीजिए अगर किसी को पूछना है वार्ट सेपर हम लिखर के भी भेज सकते हैं लेकिन जब आपको वीडियो दे दिया उसको आप सर्वन करें बहुत अच्छा रहेगा इसी बहाने से आपके घर में जब यह मोबाई में गुंजे गए मंत्र तो नकारात्मक उर्जाएं जो बनाएं होती है जो भूत प्रेट पिसाच यक्ष गंधर राक्षस किंडर बेताल जो नकारात्मक उर्जा है तो घर मे कभी प्रवेश नहीं करती जब यह मंत्र पढ़ाया जाता है क्योंकि इसमें ओम भी आ रहा है और नव ग्रहों के नाम आ रहे है वो सब नकारात्मक उर्जाओं को प्रवेश नहीं करने देंगे वहीं इश्वर का वास होगा आपके ऊपर अच्छी उर्जा अच्छी ग्रह करता है